Hey guys, welcome back to my channel life captured with Priyanka. तो गाइस, आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी होगी, उसमें मैंने बताया था कि सबसे पहले रॉकी भैया को ये चीज़ पता चली थी कि जो प्यारी दीदी हैं उनके हस्बैंड ने सपना दी को इतनी ज़्यादा गंदी गंदी गालियां दी हैं। मतलब उनको रिकॉर्डिंग मिली थी, वो भी उनको पता नहीं था उस रिकॉर्डिंग के बारे में, वो कुछ मतलब वीडियो की एडिटिंग कर रहे थे तब उनको वो ऑडियो मिली, ठीक है। तब उन्होंने लोगों के सामने ये सच्चाई लाई। तब रॉकी भैया लोगों के सामने सच्चाई लेके आए थे कि उनके जो हस्बैंड है, प्यारी दीदी के हस्बैंड है, उन्होंने कितनी गंदी गंदी गालियां दी थी, क्योंकि जो दी, हमारी प्यारी दीदी हैं वो ऑलरेडी इसके ऊपर तीन वीडियो डाल चुकी थी। उन्होंने जो पहली वीडियो डाली थी जिसमें जिसमें उन्होंने टाइटल डाला था कि मेरे घर में आग लगाना बंद करो, मेरी फैमिली से जलना बंद करो, ठीक है। तो वो जो वीडियो थी वो सपना दी के लिए थी। फिर उसके बाद उन्होंने इस चीज़ से डिनाई किया, उन्होंने कहा कि ये मैंने किसी रिलेटिव के लिए कहा। फिर उन्होंने सेकेंड डे वीडियो डाली, उसमें उन्होंने ये सफाई दी कि मैंने ये रिलेटिव के लिए डाली, ठीक है। फर्स्ट डे उन्होंने वीडियो डाली कि मेरी फैमिली से जलना बंद करो, सेकेंड डे उन्होंने डाली कि ये वीडियो मेरे रिलेटिव के लिए थी, और वो इसलिए उन्होंने बोला सेकेंड डे क्योंकि जो लोग थे उनको गालियां दे रहे थे और कहीं ना कहीं लोगों को ये पता चल गया था कि जो ये चीज़ें बोली जा रही हैं, जो जो प्यारी दीदी ने ये चीज़ें बोली हैं वो सपना दी के लिए थी। तो उन्होंने इस चीज़ की सफाई देने के लिए, खुद को मतलब साफ दिखाने के लिए उन्होंने सेकेंड डे वीडियो डाली कि मैंने किसी रिलेटिव के लिए बोला। फिर दीदी हमारी इन दो वीडियो से पहले एक वीडियो और डाल चुकी थी जो कि उन्होंने विद इन एक दो घंटे बाद वो डिलीट कर दी थी। तो काफ़ी लोगों ने वो वीडियो देख ली थी और उन और लोगों ने पूछा कि आपने वो वीडियो डिलीट क्यों की। तो हमारी दीदी की वीडियो आती है, तीसरी वीडियो आती है कि मैं मुझे वीडियो डिलीट इसलिए करनी पड़ी क्योंकि उसमें जो रिकॉर्डिंग है, मतलब जो वॉइस ओवर है वो दो बार हो गया था, डबल हो गया था। तो ये सारी सफाई दे दी उन्होंने, ठीक है। जब हमारी प्यारी दीदी ने ये तीन वीडियो डाली तो उस पर काफ़ी लोगों ने सपना को गालियां दी, काफ़ी नेगेटिव कमेंट करे, बट जो हमारी प्यारी दीदी है उन्होंने एक बार भी उसकी सफाई नहीं दी, उसको एक बार भी क्लियर नहीं किया कि ये मैंने मतलब मैंने किसी रिलेटिव के लिए बोला है, ये सपना दी के लिए नहीं था। जब बात खुद पे आई, ठीक है, खुद के चरित्र पे आई बात, तो उन्होंने फ़ौरन तीन तीन वीडियो डाल दी। बट जो इतनी गालियां सपना दी के लिए मिल रही थी उसके बारे में उन्होंने किसी से कुछ नहीं कहा, उन्होंने एक बार भी नहीं कहा कि मतलब ये वीडियो मतलब अपने थंबनेल में ही लिख देती या अपने टाइटल में लिख देती कि ये जो वीडियो है वो मैं किसी रिलेटिव के लिए बना रही हूँ, बट नहीं, उन्होंने शायद वो रिलेटिव के लिए थी नहीं वीडियो, वो सपना दी के लिए ही थी। तो जब सारी ये सारी चीज़ें देखी और लोग जो है वीडियो बना रहे थे, सपना दी के ऊपर भी बना रहे थे, उनको गालियां दे रहे थे। फिर एक दिन जब रॉकी भैया सपना दी की वीडियो की एडिटिंग कर रहे थे, क्योंकि रॉकी भैया और गौतम दोनों मिलके सपना दी की वीडियो की एडिटिंग करते हैं, तब उन्हें ये ऑडियो जाके मिली, ठीक है। तो जब रॉकी भैया ने ये ऑडियो अपनी वीडियो में डाली और लोगों को सच्चाई बताई, ठीक है, तो सपना दी को जब पता चला तो वो रॉकी भैया से बहुत ज़्यादा नाराज हुई। उन्होंने वो वीडियो रॉकी भैया को बोला कि ये वीडियो डिलीट कर दें क्योंकि वो किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं पढ़ना चाहती हैं, ठीक है। क्योंकि आपको पता है सपना दी जब से अपनी ससुराल से आई हैं वो लगातार किसी न किसी कंट्रोवर्सी में रहती हैं, तो वो नहीं चाहती थी कि वो किसी भी कंट्रोवर्सी में पढ़ें और लोग उनके लिए वीडियो बनाएं। तो उन्होंने वो वीडियो कहा कि तू ये भाई प्लीज़ ये वीडियो डिलीट कर दे। तो उनके कहने पे पता नहीं उन्होंने डिलीट किया प्राइवेट की, बट वो उनके चैनल पे दिखाई नहीं दे रही है, शो नहीं हो रही है। एंड जो लास्ट रॉकी भैया का वीडियो आता है जिसमें वो सारी सच्चाई बताते हैं कि जो प्यारी दीदी है उनके हस्बैंड ने क्या किया था, उसके बाद हमारी प्यारी दीदी का फिर एक वीडियो आता है, उसमें वो पूरी अपनी जो कहते हैं ना अपने जो रंग होते हैं वो पूरा अपना रंग दिखा देती हैं और वो पूरी मतलब जो उनके मन में था, जो अभी तक वो इनडायरेक्ट वे में वीडियो में बोल रही थी, वो अब डायरेक्ट आके बोलने लगी। उसके बाद जो हमारी प्यारी दीदी हैं जो कि अभी तक इनडायरेक्ट वे में आ, कह रही थी, जो वो जो उनके दिल में भड़ास थी, जो उनके अंदर भड़ास थी, वो चीज़ें वो उनका जो रियल चेहरा है वो निकल के लोगों के सामने आ गया। एंड एंड हमारी प्यारी दीदी ने जो अब वीडियो डाला तो वो असली वीडियो था, मतलब जो वो चीज़ें करना चाह रही थी, जो चीज़ें उन्होंने अब तीन जो वीडियो डिलीट करी थी उसमें जो सारी चीज़ें बोली थी वो सारी असलियत वो खुद ब खुद लेके आ गई ऑडियंस के सामने। एंड फिर उन्होंने जो अपना रंग दिखाना शुरू किए वो आपको पता है, आप सभी ने वो वीडियो देखी होंगी। उनका जो टाइटल जो थंबनेल था वो भी आप लोगों ने देखा होगा, इस इस औरत की सच्चाई मैं बताऊंगी अब, ठीक है। एंड आप लोग उनका जो थंबनेल है उससे देख के अंदाजा लगा सकते हो कि उनके अंदर सपना दी को लेके कितना जहर भरा हुआ है, ठीक है। तो जो हमारी प्यारी दीदी हैं उन्होंने सारी सच्चाई बता दी और मतलब दो ढाई साल पुराने जो भी सबूत थे उनके पास वो भी उन्होंने कुछ कुछ डाले। एंड साथ में जो हमारी दीदी हैं, क्योंकि जो लास्ट वीडियो बनाई थी उसमें मैं कुछ कुछ चीज़ें भूल गई थी जो हमारी प्यारी दीदी ने बोले थे सपना दी के लिए, तो मैं इस वीडियो में बताती हूँ। तो हमारी दीदी बता हमारी दीदी ने बताया कि सपना दी के फ्लैट में क्या क्या कांड होते थे, मतलब कर्म कांड होते थे, जिसमें उनको भी आ, वो ज़बरदस्ती लेती थी, मतलब ज़बरदस्ती उनको भी वो चीज़ें करवाती थी। एंड पता नहीं वो किस कर्म कांड की बात कर रही हैं। एंड मुझे ऐसा लगता है उन्होंने दो ढाई साल पुराने जो सबूत दिखाए हैं तो ये तो महीने भर की बात है, तो ये सबूत तो उनके पास होंगे। और तो हमारी दीदी के पास जब इतने पुराने मतलब दो ढाई साल पुराने सबूत हैं, दो दो ढाई साल पुरानी बात के सबूत हैं, तो इस बात के सबूत तो होंगे ही ना, तो आप क्यों नहीं डाल रही हो? सारी ऑडियंस यही जानना चाहती है कि आप वो सबूत क्यों आप मतलब छुपा के बैठी हो, आप वो चीज़ें क्यों नहीं दिखा रही हो सोशल मीडिया पे। एंड अगर आप चीज़ें सोशल मीडिया पे लेके नहीं आती तो शायद लोगों को ऑब्जेक्शन नहीं होता, बट आप सारी चीज़ें लेके आ रही हो, सारी चीज़ें दिखा रही हो, तो ये सबूत भी दिखाओ ना कि क्या कर्मकांड होते थे और क्या चीज़ें ऐसी थी जो आपसे भी करवाई जाती थी। एंड आप इतने सीधे साधे तो हो नहीं, आपके हस्बैंड या आप इतने सीधे साधे तो हो नहीं कि आ, मतलब सारी आप किसी के कहने से कोई चीज़ कर लोगे।
जो आपके इन लॉज हैं वो बाकी में अच्छे हैं और रॉकी भैया ने उनकी तारीफ की, बट आप लोग तो इतने सीधे नहीं हो ना। आपने भी कहीं ना कहीं अपना काम निकलवाना चाहा सपना दी से। सपना दी की आड़ में आप अपने चैनल को ग्रो करा रहे थे, व्यूज ले रहे थे और उनके नाम से आप व्यूज एंड उनके नाम से आपको व्यूज मिले भी हैं, अच्छे खासे व्यूज मिले हैं आपको। एंड आप एक तरफ कहती हैं कि मैं अपनी जो वीडियो बनाती हूँ वो मेमोरीज के लिए बनाती हूँ, तो ऐसी चीज़ें तो मेमोरीज के लिए कोई भी इंसान नहीं रखेगा ना, गाली गलौज और ये सारी चीज़ें तो नहीं रखेगा ना कोई। फिर उसके बाद सबसे पहले हमारी दीदी का वीडियो आता है, फिर रॉकी भैया का, फिर उसके बाद फाइनली सपना दी का वीडियो आता है। क्योंकि काफ़ी लोगों को ये लग रहा था कि सपना दी चुप क्यों बैठी है, क्योंकि सपना दी पता है कंट्रोवर्सी में नहीं पड़ना चाहती थी। वो इतनी ज़्यादा पक चुकी है ना इन चीज़ों से कि जिसके साथ उनका रिश्ता था वो हर तरफ से वो रिश्ते मतलब अपना अपना रंग दिखाते जा रहे हैं। कहीं ना कहीं आपने देखा होगा हर रिश्ते। तो सपना दी इसलिए चुप थी कि कहीं ना कहीं मैं उनकी हालत समझ सकती हूँ। शायद वो ये भी सोच रही होंगी कि जिसके साथ मेरा एक रिश्ता था, मतलब जिससे मैं जुड़, जिससे मेरा लगाव था, जिसको मैंने अपना समझा, ठीक है, जिससे मैं अपनी मन की बात बोल सकती थी, तो वो सारे जो रिश्ते हैं वो अपना रंग कहीं ना कहीं अपना अपना, अपना रंग दिखाते जा रहे हैं एंड सबने अपना अपना रंग दिखा दिया है। तो कहीं ना कहीं वो उनको भी ये चीज़ें ना बहुत ज़्यादा लगी होंगी कि मतलब मैंने जिसको चाहा, जिसको मैंने प्यार किया या जिससे जिस पे मैंने ट्रस्ट किया, तो वो सारे जो लोग हैं उन्होंने अपना रंग दिखा दिया और मतलब कहीं ना कहीं दिखा दिया कि वो उनको इस्तेमाल कर रहे थे, उनको मोहरा बना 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 रखा था। तो फिर सपना जी का वीडियो आता, मतलब वीडियो नहीं आता है, उनका लाइव आता है एंड वो कहती हैं कि जो भी कंट्रोवर्सी चल रही है वो मैं मतलब इसके बाद मैं कोई दूसरी वीडियो नहीं बनाऊंगी, जो भी चीज़ें हैं वो मैं इसमें क्लियर कर दूंगी एंड जो भी लड़ाई है मैं इसी वीडियो में ख़त्म कर दूंगी, क्योंकि मैं मेरे पास ना ही इतना टाइम है कि मैं इन चीज़ों को मतलब इन चीज़ों को बार बार मैं क्लियर करूं और, और इन चीज़ों की बार बार मैं सफाई दूँ, ठीक है। तो जो भी सारी चीज़ें हैं वो मैं इसी वीडियो में, इसी लाइव में क्लियर कर दूंगी। और सबसे पहले हमारी दीदी ने बोला था कि जो ऑडियो सुनाई थी, मतलब जो सबसे पहले ऑडियो आई थी रॉकी भैया की तरफ से, वो उन्होंने बोला हमारी दीदी ने कि वो झूठी ऑडियो है, मतलब उसमें एडिटिंग की गई है, एडिटिंग करके लोगों को सुनाया गया है। उसके बाद जो सपना दी है उन्होंने, जो उनकी ऑडियंस है, मतलब उनकी ऑडियंस हो या हमारी दीदी की ऑडियंस है, सबको उन्होंने लाइव एक ऑडियो और सुनाई जिसमें कि हमारी प्यारी दीदी है वो माफ़ी मांग रही है सपना दी से कि आ, मुझे माफ़ कर दो, और जो भी सारी चीज़ें हुई हैं वो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर रही हैं, वहाँ जो भी उनके हस्बैंड ने की है वो सारी चीज़ें वहाँ स्वीकार कर रही हैं कि हाँ वो चीज़ें हुई हैं। एंड सपना जी सबसे पहले यही बोला कि जो आपकी मैं ऑडियो दिखा रही हूँ वो रॉ ऑडियो है, ठीक है, मतलब एडिट तो वो भी नहीं थी, वो भी रॉ ही थी, बट लोगों को विश्वास नहीं हो रहा था तो उन्होंने वो चीज़ें लाइव सुनाई, सारी चीज़ें। उसमें जो हमारी दीदी हैं वो रो रही हैं और वो माफ़ी मांग रही हैं। एंड इतना भी कोई बेवकूफ़ नहीं है कि जो हमारी प्यारी दीदी है उनकी कोई आवाज़ ना पहचान पाए या सपना दी की आवाज़ ना पहचान पाए। साथ में जो हमारी दीदी हैं जो कि एहसान गिनाती हैं कि हमने रेंट पे घर दिलाया, हमने इतनी हेल्प की, हम हमारी फैमिली ने ये किया, हमारी फैमिली ने वो किया। तो देखो फैमिली जो उनकी फैमिली है बाकी में अच्छी है, मतलब जो उनके सास ससुर हैं बाकी में अच्छे हैं। आपने देखा होगा उनके जो फादर इन लॉ हैं वो सपना दी से माफ़ी मांग रहे हैं। एंड कुछ ना कुछ चीज़ तो अच्छी होगी ना सपना दी के अंदर, या सपना दी में कुछ तो उन्होंने अच्छा देखा होगा तभी वो माफ़ी मांग रहे हैं। एंड कहीं ना कहीं उनको भी पता होगा कि उनका जो बेटा है वो कैसा है, वो शायद गालियां देता होगा तभी वो उस चीज़ की माफ़ी मांग रहे हैं उन्होंने। एंड ऑडियो में साफ साफ पता चल रहा है जो अंकल जी हैं वो कह रहे हैं कि मेरे बेटे ने आपको जो गलत चीज़ें बोली हैं उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ। तो वो चीज़ें आप झुटला नहीं सकते हो, अपनी जो पति हैं आप उनकी इस बुराई को छुपा नहीं सकते हो लोगों के सामने। फिर उसके बाद सपना दी ने बताया कि जो जो प्यारी दीदी हैं वो सपना दी से एज अ सब्सक्राइबर मिली थी। इस तो आज सपना दी ने भी सारी सच्चाई बताई। उन्होंने बताया कि जो हमारी प्यारी दीदी हैं वो उनसे एक एज अ सब्सक्राइबर मिली थी और ये बिन बुलाए उनकी शादी में पहुंच गई थी। मतलब जो सपना दी की सेकंड मैरिज हुई थी वो उसमें बिन बुलाए पहुंच गई थी। और सपना दी ने बताया कि ये हमेशा ऐसा ही करती हैं, ये अलग अलग क्रिएटर से मिलती हैं, वहाँ इनको जहाँ लगता है इनको इनका फ़ायदा है, जहाँ इनको लगता है कि इनका जो चैनल है वो ग्रो कर सकता है, व्यूज़ अच्छे आ सकते हैं, तो वहाँ उनसे ये मिलती हैं। यही कह के मिलती हैं कि मैं आपकी सब्सक्राइबर हूँ, मैं आपकी फ़ैन हूँ, मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, ये ऐसे ही करके मिलती हैं। काफ़ी लोगों के उन्होंने नाम भी बताए थे, वो मैं नाम नहीं लेना चाहती, ठीक है। फिर उसके बाद जब सपना जी की सेकंड मैरिज हुई थी तो सबसे पहले इनका मैसेज गया था कि मैं शिवपुरी में हूँ और मैं शादी में आना चाहती हूँ। बल्कि सपना दी को इतना मौका भी नहीं दिया इन्होंने कि वो भाई डिसाइड कर सकें कि वो आ सकती हैं नहीं आ सकती हैं, और ये पहुँच गई थी। मतलब शिवपुरी में ये पहुंच के कहती हैं कि आप प्लीज़ मुझे एड्रेस सेंड करो और मैं आ रही हूँ। तो मतलब इन्होंने इतना मौका भी नहीं दिया और इन्होंने मतलब ये भी नहीं सोचा हमारी प्यारी दीदी ने कि इंसान मतलब किसी अननोन पर्सन को बुलाना चाहता है या नहीं बुलाना चाहता है, या ये खाली मतलब जो सपना की जो सेकंड मैरिज हुई थी आपको पता होगा उसमें कोई भी बाहर का कोई भी इंसान नहीं था, सारे घर के लोग ही थे, मेन मेन लोग थे, मतलब सारे रिलेटिव भी नहीं थे, खाली घर घर के जो मेन लोग होते हैं ना वही थे। तो उसमें ये मैडम पहुंच जाती हैं, ठीक है। एंड जो हमारी प्यारी दीदी है इनको कोई भी नहीं जानता था, इनको सब सपना दी के थ्रू ही जाने हैं। एंड जब से दीदी एंड जब से सपना दी ग्वालियर आई थी तब से जो लोग हैं उनको जानना शुरू किया था लोगों ने। एंड वो भी सपना दी ने बताया था लोगों को कि इनका जो नेचर है वो बहुत अच्छा है, इन्होंने हमारी इतनी हेल्प की है, मतलब एक तरीके से देवी बना दिया जो दीदी हैं। तो तब से लोगों ने जानना शुरू किया जो सपना की दोस्त हैं वो कैसी हैं, मतलब आ, उनका हेल्पिंग नेचर है या उन्होंने इतनी हेल्प की, उससे लोगों ने जानना शुरू किया, उससे लोग उनको प्यार करते थे, सपना दी के थ्रू प्यार करते थे। सपना दी ने लोगों को बताया, क्योंकि देखो वही होता है ना कि अगर इंसान हर तरफ से हारा हुआ हो और उसे जरा सा भी सहारा मिल जाता है, मतलब कहते हैं ना तिनके का सहारा मिल जाता है, तो उसे उस इंसान को जो सामने वाला है जरा सी हेल्प कर देता है, उसको उसमें भगवान नजर आने लगता है। तो वही चीजें सपना दी के साथ हुई हैं, क्योंकि बीते कुछ दिनों से उनको इतने ज़्यादा परेशान किया गया है, उनके साथ इतनी सारी चीज़ें हुई हैं, तो कहीं ना कहीं उनको वो इतना सा प्यार या इतनी सी हेल्प कह लो, वो उनको बहुत ज़्यादा उस चीज़ से उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिली, उस, उससे वो बहुत ज़्यादा खुद को स्ट्रांग उन्होंने फील किया होगा कि भाई चलो कोई तो है मेरे पास। एंड हमारी प्यारी दीदी ने ये भी बोला था कि जो रॉकी भैया हैं वो उनसे पैसे मांगते थे, तो सपना दी ने उस, उसके लिए भी बोला है कि आप स्क्रीनशॉट दिखाओ लोगों को, मतलब आपको जो भी सच्चाई पता है उस वो चीज़ें लोगों के सामने लेके आओ, जो आपके पास सबूत है वो चीज़ें लेके आओ ना, वो सबूत दिखाओ लोगों को, तभी तो पता चलेगा कि हाँ वो चीज़ें ठीक थी या नहीं थी। सपना दी ने ये भी बोला कि ये वीडियो मेरा लास्ट वीडियो है इसके बारे में, और मैं इसके अलावा कोई भी दूसरी वीडियो नहीं बनाऊंगी इस बारे में। अगर हाँ मेरे अगर लीगल जाना है और उसको कहीं भी ज़रूरत पड़े तो मैं दौड़ के आऊँगी, मैं मतलब कोई ज़्यादा डिस्टेंस पे नहीं हूँ, मैं जहाँ होंगी और जहाँ वो बोलेंगी वो वहाँ जाएंगी। क्योंकि हमारी प्यारी दीदी ने धमकी दी है ना कि मैं आ, आ, मतलब लीगली जाऊंगी और एफआईआर हमने करा दी है और सारे सबूत मतलब जहाँ ज़रूरत पड़ेगी मैं दिखाऊंगी। तो भाई अगर तुम्हारे पास सबूत हैं तो उनके पास भी तो सबूत होंगे ना, जो दूसरे दूसरी साइड है तो उनके पास भी तो सबूत होंगे ना। ऐसा तो है नहीं कि इंसान के दूसरा जो इंसान है उसके पास कुछ नहीं होगा। जिस इंसान को गालियां मिल चुकी हैं, जिस इंसान को धमकियां मिल चुकी हैं मारने की, तो उसके पास कोई सबूत नहीं होगा। एंड अगर वो सारे सबूत अगर वो पुलिस को दिखाए जाएंगे तो आप सोच सकते हो कि पुलिस क्या करेगी। और पुलिस किसी एक इंसान की नहीं होती है। एंड जो हमारी प्यारी दीदी है उनके हस्बैंड ने ये भी बोला था कि मैं पैसे फेंकूंगा और तुझे मतलब जो मेरे लोग हैं वो मार देंगे और तुझे पता भी नहीं चलेगा, मतलब किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो ये गलतफहमी है। आज के टाइम में मतलब कोई भी कुछ भी मुश्किल नहीं है, ठीक है। बस खाली कॉल रिकॉर्ड होते हैं ना, वही बहुत होते हैं, उससे जो सारी चीज़ें हैं वो निकल के बाहर आ जाती हैं। और आप ऐसे किसी को नहीं मार सकते हो।
भाई उनकी भी तो फैमिली है ना। एंड सपना दी ने फैमिली से ज़्यादा जो प्यारी दोस्त हैं सपना दी की, उनको हमेशा आगे रखा। जितनी भी चीज़ें मतलब जो भी उनकी दुख होता था या सुख होता था वो हमेशा उनके साथ चीज़ें शेयर करती थी। आपको याद होगा सपना दी ने बताया था, मतलब पूरी डिटेलिंग में तो नहीं बताया था, बट उन्होंने ये बताया था कि जो उनका एड्रेस है वो किसी ने लीक कर दिया था। लोग उनके सोसाइटी में आके झगड़ा करते थे, उनके घर में घुसने की कोशिश करते थे। तो अब आप सोच लो वो सारी चीज़ें किसने लीक की होंगी। साथ में सपना दी ने ये भी बताया था कि कोई मेरा अपना मुझे मारने की धमकी दे रहा है। आने वाले टाइम में जो लोग हैं ना वो दोस्ती पे विश्वास नहीं करेंगे, वो किसी पे ट्रस्ट नहीं करेंगे। हमारी प्यारी दीदी हैं, उन्होंने मतलब पूरी कोशिश की है, जो सपना दी से जुड़े लोग हैं, जो उनके दिल के करीब थे, ठीक है, तो उनको भड़काने की भी कोशिश करी है हमारी दीदी ने। पूरी पूरी कोशिश की है उन्होंने भड़काने की और उनको यूज़ करने की, उनके अगेंस्ट यूज़ करने की पूरी पूरी कोशिश की है हमारी दीदी ने। और अभी तक दीदी शांत बैठी हुई हैं, अभी तक उनकी तरफ से कोई भी ऐसा वीडियो नहीं आया है, कोई भी ऐसा उन्होंने सबूत नहीं दिखाए हैं कि जो जिन कर्म कांडों की बात की थी उन्होंने ऐसा कुछ उसके बारे में सबूत नहीं दिखाया है। एंड मुझे नहीं लगता कि आपके पास सबूत होगा तो आप दिखाओगी नहीं ऑडियंस को। आप खुद को साबित कर, मतलब आप जरा सी चीज़ को साबित करने के लिए आपने तीन तीन वीडियो डाल दी, तो आप ये तो इतनी बड़ी बात है, तो आप इसका मतलब सबूत होता तो आप ज़रूर दिखाती मुझे। एंड मुझे तो ऐसा लगता है कि आपके पास कोई सबूत है ही नहीं, दिखाओगे तो आप तब ना। एंड सपना दी ने ओपनली चैलेंज दिया है कि जितनी भी चीज़ें जो जो भी मतलब उनके पास सबूत हैं, जो भी उनके पास सच्चाई वो दिखाना चाहती हैं, वो लोगों को दिखा सकती हैं, चाहे वो फ्लैट वाले कर्मकांड हो, ठीक है, चाहे वो रॉकी भैया को उन्होंने जो पैसे दिए हैं वो सारी चीज़ें हो, मतलब उन्होंने ओपनली चैलेंज किया है कि आप आपके पास जो भी सबूत हैं आप लोगों को दिखाओ। और रही पुलिस की बात, तो जब भी आप जहाँ भी बुलाओगे मैं वहाँ चली आऊँगी, चाहे मैं कहीं भी हूँ, मैं उस जगह चली आऊँगी जहाँ भी आप जहाँ भी आपको लगे कि हाँ भाई यहाँ मेरी ज़रूरत है, ठीक है, तो वहाँ मैं आऊँगी। बाकी मैं सोशल मीडिया पे इसके अलावा कोई वीडियो नहीं बनाऊंगी, और पुलिस जहाँ भी कहेगी मैं वहाँ आऊँगी, जहाँ मतलब बुलाओगे वहाँ मैं आ जाऊँगी। एंड आपने देखा होगा लोग जो सोशल मीडिया पे हैं, जो यूट्यूबर हैं, उनके कितने सारे फ्रेंड्स होते हैं, ठीक है, वो पार्टियों में जाते हैं और बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। बट आपने देखा होगा सपना दी को किसी भी किसी की शादी में नहीं जाते हुए देखा होगा, कोई भी यूट्यूबर के घर जाते हुए नहीं देखा होगा आपने, ठीक है, किसी भी यूट्यूबर की शादी या किसी भी यूट्यूबर का कोई भी फंक्शन है आपने उनको कभी नहीं देखा होगा, क्योंकि जो उनकी फैमिली थी, ठीक है, राजवीर भैया और जो सूरज भैया थे, या उनकी फैमिली भी थी, तो वो लोग मतलब नहीं पसंद करते थे। वो लोग अपने घर में जो भी वीडियो थी वो अपने घर में ही बनाते थे, या वो लोग कहीं घूमने जाते थे तो वही वीडियो बनाते थे। बट इन दोनों की जाने के बाद सपना दी ने कहीं ना कहीं मतलब पहली दोस्त बनाई थी, वो भी ये खुद वहाँ पहली बार जब गई थी तो सपना दी ने पहली दोस्त थी इनकी। रॉकी भैया ने भी बताया कि जब कॉलेज टाइम में भी या वो गांव में रहती थी तब भी उनका कोई भी दोस्त नहीं था सपना दी का। और ये जो प्यारी दो, जो दीदी है हमारी सपना दी ने इनको दोस्त बहन सब कुछ इनको ही माना था। और वही है ना कि पहली बार उन्होंने कोई दोस्त बनाया एंड वहीं से उनको धोखा मिल गया। और शायद वो लाइफ में अब कभी कि, मतलब किसी को अपना दोस्त नहीं बना पाएंगी, किसी के ऊपर विश्वास नहीं कर पाएंगी शायद। और अगर शायद राजवीर भैया होते तो शायद किसी की हिम्मत भी ना होती कि इनकी तरफ कोई आंख भी उठा के देख ले। मतलब लोगों ने यही तो फायदा उठाया ना कि इनके, इनका कोई नहीं है। काफी लोगों का ये भी कहना है सपना दी के लिए कि आप प्लीज किसी से दुश्मनी, आप किसी से दुश्मनी मोल मत लो। तो यार उन्होंने मतलब किससे दुश्मनी मोल ली है? अब ऐसा तो नहीं है ना कि कोई उनके ऊपर गलत चीजें, गलत चीजों का इल्जाम लगाएगा या गलत चीजें उनको गालियां देगा तो भी क्या वो चुप रहेंगी? कोई भी इंसान हो भाई, जब उसने कुछ गलती नहीं किया तो वो क्यों चुप रहे या क्यों वो मतलब सर झुका के रहे? वो अपना खा रही हैं, अपना कमा रही हैं सब कुछ, तो वो क्यों मतलब सुनेंगी? या तो भाई दूसरा जो है वो उनको कमा के खिला रहा है, उनका परिवार चला रहा है, उनका पेट पाला है, उनके बच्चों को पाला है, तो तो भाई हाँ है कि भाई हाँ सुनना पड़ेगा। बट वो खुद से कमा रही हैं, खुद से खा रही हैं, तो वो क्यों सुनेंगी गलत चीजें? और गालियां कोई नहीं सुनेगा। आप खुद से देखो ना, अगर आपकी बहन को या आपकी बीवी को कोई गाली दे तो आप सुन लोगे क्या? चाहे आप कितने भी मतलब आपके पास कुछ भी नहीं है, पैसा नहीं है, रुपया नहीं है, ताकत नहीं, कुछ भी नहीं है, तो भी इंसान नहीं सुन पाएगा। तो फिलहाल सपना दी की तरफ से दोस्ती जो थी वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। और सपना दी ने, आपने देखा होगा रिकॉर्डिंग में भी सुना होगा, उन्होंने बोल दिया कि आज के बाद मेरा तेरा कोई भी रिश्ता नहीं है, ठीक है ना, मैं अपनी शक्ल दिखाऊंगी ना तू मुझे अपनी शक्ल दिखा दियो। उन्होंने मतलब खुले शब्दों में बोला है, उन्होंने कोई ऐसा नहीं है कि हाँ कुछ चीज़ें मतलब दवाई हो या कुछ भी हो, उन्होंने पूरी रिकॉर्डिंग सुनाई है। और आप लोगों ने भी देखा होगा कि जो भी चीज़ें हुई हैं सपना दी के साथ में, गाली या कुछ भी हुई है, तो वो सारी चीज़ें वहाँ उधर दूसरी साइड से एक्सेप्ट हुई हैं कि हाँ वो चीज़ें हुई हैं, और चीज़ की माफ़ी भी मांगी जा रही है रो रो के। तो सच का मतलब तो सच तो यही प्रूफ हो जाता है। एंड रही पुलिस की बात, जो हमारी दीदी हैं वो कह रही हैं कि मैं लीगल जाऊंगी, पुलिस कंप्लेन कर दी है, तो पुलिस भाई दोनों तरफ की बातें सुनेगी, दोनों तरफ के सबूत देखेगी, उसके बेस पे जो भी डिसीजन होगा वो लिया जाएगा, ठीक है। तो आज की डेट में कोई इतना पागल नहीं है जो आंखें बंद करके लोगों को सजा दे देगा या मतलब कुछ भी चीज़ें हो जाएंगी। तो फिलहाल सपना दी ने अपनी एक ही लाइफ में सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं, कैसे कैसे ये इनकी दोस्त बनती हैं, कैसे कैसे इन्होंने भी इन सपना दी का यूज़ किया वीडियो में। और एंड आप लोगों ने देखा होगा जब से सपना दी ग्वालियर आई थी या जैसे सपना दी जयपुर गई थी, ठीक है, तो उसकी वीडियो सबसे पहले जो प्यारी दीदी हैं वो डालती हैं। कंटेंट तो सपना दी का था ना, बट वो डालती हैं। और वैसे वो कहती हैं कि मैं पैसों के लिए मतलब वीडियो नहीं बनाती हूँ, व्यूज़ के लिए नहीं करती हूँ, बट सबसे पहले वीडियो उन्होंने डाली, बल्कि हक सबसे पहले सपना दी का था। और लगातार उनकी वीडियो पड़ती थी, जो प्यारी दीदी हैं वो कंटिन्यू ब्लॉगिंग करती थी सपना दी की वजह से, क्योंकि उनको भी पता था कहीं ना कहीं कि जो मेरे व्यूज़ हैं वो आएंगे, क्योंकि सपना दी इस टाइम वही एक सेलिब्रिटी बनी हुई है। हाँ, एक चीज़ सपना दी ने और बताई थी, आपको याद होगा, उनकी जो जिठानी है तो उनका उन्होंने सपना दी ने एफआईआर की थी, ठीक है, और उनकी जो जिठानी थी कुछ टाइम पहले जब उन्होंने एफआईआर की थी तो उनके अगेंस्ट वो वीडियो बनाती थी, बट वो अब उन सपना दी के सपोर्ट में वीडियो बनाती हैं। तो सपना दी ने कभी जो प्यारी दीदी है उनको बोला होगा, देख कि ये पहले मेरे कि ये पहले मेरे अगेंस्ट वीडियो बनाती थी और मतलब गालियाँ देती थी, और अब देख ये मेरे फेवर में वीडियो बना रही हैं, क्योंकि इनको कहीं ना कहीं एक फेम मिल गया, मेरी वजह से लोग इनको जानने लगे। तो शायद कहीं ना कहीं उनको देख के ये भी यही चीज़ करना चाहती है। जो प्यारी दोस्त हैं, जो प्यारी दीदी हैं, वो भी शायद उनसे वो चीज़ें उन्होंने सीख ली, जो उनकी जेठानी थी, कहीं ना कहीं उन्होंने उनसे वो चीज़ें सीखी और वो भी वही चीज़ अप्लाई करना चाह रही हैं। वो सोच रही हैं कि मैं भी पहले इनको बदनाम करूं, उसके बाद मैं इनके हाथ पैर जोड़ लूँगी और सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। बट ऐसा नहीं होता। आ, कहते हैं ना, आ, मतलब कोई कोई इंसान ऐसा होता है जिसका एक बार जिससे दिल हट जाता है या जिससे रिश्ता टूट जाता है ना, तो वो टूट जाता है। उनमें से मैं भी हूँ जिससे मेरी लड़ाई या झगड़ा कुछ भी हो जाता है ना, जरा से भी तू तू मैं हो जाती है, तो मेरा उससे मन नहीं करता, ना बात करने का ना रिश्ता निभाने का, मेरा भी कुछ मन नहीं करता। तो उसी में सपना दी, तो उसी में से सपना दी है, वो भी उन्होंने भी एक बार जब धोखा खा लिया तो दोबारा वो वो चीज़ अपने साथ नहीं होने देंगी। फिलहाल हम देखेंगे, फिलहाल हम वेट करेंगे जो प्यारी दीदी हैं वो सबूत दिखाती हैं हमारी ऑडियंस को या नहीं, सोशल मीडिया पे खुद को आ, मतलब साफ सुथरा दिखाने के लिए वो क्या करती हैं, तो वेट रहेगा इस चीज़ का। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, एंड आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।